हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोशन है और ये महाराज कौन है?
महाराज ऋषु,
महाराज ऋषु है और मैं कौन हूँ?
महाराज पापा।
<laughs> और आज हम लोग क्या बनाने वाले हैं महाराज ऋषु?
आज हम बनाने वाले हैं pineapple ice cream.
ओके, तो अब जल्दी से चख के देखते हैं कैसा बना है ये pineapple ice cream. कौन खाएगा ये? ओह, ओह, कैसा बना है ऋषु?
क्या है?
तो ये कहना चाह रहे हैं कि आज हम लोग बनाने वाले हैं ये पाइनएप्पल ice cream, जो कि बनेगी बहुत ही यम्मी, क्योंकि ऋषु ने खा के आपको बता दिया है।
यम्मी।
तो चलिए
बनाते हैं pineapple ice cream.
क्या तो चलिए बनाते हैं ये pineapple ice cream. <laughs> तो चलो बनाते हैं।
एकदम सिंपल रेसिपी है, एक्चुअली आपको गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक मिक्सर जार, उसमें हम डाल देंगे लगभग डेढ़ सौ ग्राम पाइनएप्पल। ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में आपको कट कर लेने हैं पाइनएप्पल को। साठ ग्राम इसमें चीनी डालेंगे, अगर ये वन फोर्थ कप है, अगर आप चम्मच से डाल रहे हैं तो चार से पाँच चम्मच आप चीनी डाल दीजिए। पाइनएप्पल ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, मीठा होना चाहिए। और ऐसा इसका ऐसा पेस्ट जैसा हम बना लेंगे। देखिए एकदम स्मूथ सा पेस्ट आपको इसका तैयार कर लेना है। तो चलिए पेस्ट बन चुका है और ये बाउल ले लिया है मैंने एक। अब बाउल मैंने फ्रीजर में ठंडा कर लिया है आधे घंटे तक, आपको देखने से लग भी रहा होगा। ये है व्हिप क्रीम, आसानी से आपको सुपरमार्केट में व्हिप क्रीम मिल जाएगा। तो मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम व्हिप क्रीम डाल दिया है। अब इसे हम ब्लेंडर से ब्लेंड करेंगे, इसे, अ, बीट करना है हमें लगभग सात से आठ मिनट तक। एकदम ये फ्लफी जैसा हो जाएगा, एकदम हल्का हो जाएगा ये। और याद रखिए इस व्हिप क्रीम में चीनी ऐड है, अगर आपके व्हिप क्रीम में चीनी ऐड नहीं है तो आपको थोड़ी चीनी इसमें डालनी पड़ेगी। तो ये एकदम, अ, फ्लफी, फ्लफी हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे वो पाइनएप्पल का प्यूरी पेस्ट जो हमने बनाया था। ये पाइनएप्पल का पल्प है, ये इजीली आपको सुपरमार्केट में मिल जाएगा। अगर आपके पास ये पाइनएप्पल पल्प नहीं है तो आप इसमें, अ, पाइनएप्पल एसेंस भी ऐड कर सकते हैं, बट ये मैंने पाइनएप्पल पल्प इसमें ऐड किया है लगभग दो टेबलस्पून। थोड़ा सा येलो फूड कलर इसमें ऐड करेंगे और फिर से आपको ये ब्लेंडर घुमाते रहना है ताकि ये सारी जो हमने इसमें फ्लेवर्स ऐड किए हैं वो एक दूसरे में मिल जाएं। तो ये देखिए ये सब कुछ एक दूसरे में मिल चुका है। अब हम इसमें फिर से कुछ पाइनएप्पल के छोटे-छोटे टुकड़े डालेंगे ताकि जब हम इसे खाएं तो बहुत ही अच्छा पाइनएप्पल का फ्लेवर उभर के आए। अब सब चीज़ों को हम एक साथ मिला देना है आपको। अब आपको कुछ नहीं करना है, कुछ भी आप अगर आपके पास कोई बर्तन है, स्टील का है, कुछ भी है जिसमें आप जमाना चाहें आप जमा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मेरे पास केक का टीन है, इसमें मैं ये जो ice cream है वो डाल दूंगा।
अब इसे आपको ठोक के थोड़ा सेट कर लेना ताकि चारों तरफ इक्वली हो जाए ये। अब आपको कुछ नहीं करना, एक जो बैग्स आती है ना प्लास्टिक की, उसमें इसे डाल देना है, एकदम सिंपल है। और ऐसा इसे सील करना है कि इसमें आप मतलब जो फ्रीजर में जो एयर बनती है ना वो इसके अंदर नहीं जानी चाहिए, वरना ये आ, जैसे क्रिस्टल आ जाएंगे बर्फ़ के इसमें। तो ऐसा आपको इसे एकदम सील कर देना है। तो इसे मैंने सील कर दिया है। अब आपको ओवरनाइट या छः से सात घंटे फ्रीजर में रखना है। ओवरनाइट रखेंगे तो ज़्यादा बेटर है। ये देखिए मैंने ओवरनाइट इसे रख दिया था और इसके ऊपर बर्फ़ भी जम चुकी है ताज़ा। अब हम इसे बाहर निकालेंगे। एक्चुअली जब तक ये अच्छे से जमे ना तब तक ice cream खाने में मज़ा नहीं आता है। तो अब हमें मैंने एक स्कूप ले लिया है और ये देखिए कितनी अच्छे से जमी हुई है। मुझे थोड़ी ताकत लगानी पड़ रही है इसे निकालने में। तो ऐसे ही आपको जमा लेना है, इसे बाउल में निकाल लेना है और हमारी जो pineapple ice cream है वो बनके तैयार है। और जैसा कि रिशु ने आपको चख के बताया कि ये बहुत अच्छी बनी है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गैस वैस जलाने की कोई ज़रूरत नहीं है और बस आप शुरू हो जाइए इसे खाने के लिए। इसके ऊपर थोड़ा सा और pineapple डाल देंगे, pineapple ही ice cream है तो pineapple डालने में क्या कंजूसी करना। तो उम्मीद करता हूँ छोटी सी प्यारी सी रेसिपी आप लोग को बहुत अच्छी लगी हो, जो आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा। एक्चुअली गर्मी का सीजन भी है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और रिशु ने बोला है सबके साथ शेयर कीजिए। So thank you so much.